नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मॉबाइल न्यूस चानल में टू टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलिटिन के शुरुबात करते हैं हेडलाइन से केंद्री ही है दिल्ली का बॉस अधिकारों की लडाई में हाई कोट से केजरिवाल सरकार को जटका कहा पुलिस जमीन पर केंद्र का फैसलां तिम फैसले के खिलाव सुप्रीम कोट जौएगी दिल्ली सरकार हाई कोट ने रद किया गुजराच सरकार का अध्यादेश आर्थिक रूप से पिछडों को नहीं मिलेगा दस फ्रिस्दी आरक्षन आरक्षन को बताया असंवेधानिक सरक सम्मेलन में बोले पाक पी-म नवाश्वरी खतम करेंगे अगनाइस्ड क्राइम आतंगवाद है चनौती आतंगवाद को बताया पाकिस्तान ही नहीं पूरी दुनिया की समस्या आप संसद भगवंत मान बोले लिखित माफी नामे से पी-म का नाम नहीं हटाए जाएगा चाहे संसद से निकाल दो विवादित वीडियो मामले में संसद में प्रवेश पर लगी है रोक और 44 लाख लोगों का इंकम टैक्स बकाया माफ करने पर दिचार कर रही मोधी सरकार छेसो कड़ोर का टैक्स माफ करेगी सरकार पांच हजार से ज़्यादा बकाया पर नहीं मिलेगा लाम दिली हाई कोट ने गुरवार को दिली सरकार और केंदर के बीच चल रही अधिकारों की लड़ाई पर फैसला सुनाया है कोट ने कहा है कि दिली में पुलिस, जमीन और कानून विवस्था से जोड़े मामलों में आखरी फैसला केंदर ही करेगा अदालत के इस फैसले से दिली की अर्विंद के जरिवाल सरकार को बड़ा जटका लगा है भारत के सम्विधान के आर्टिकल 239AA के तहट भारत की यूनियन टेरिटरी में पुलिस, कानून विवस्था और जमीन से जोड़े मामलों में पावर केंदर के हाथ में है और दिली हाई कोट ने उसे अपने आदेश में भी बरकरार रखा है दरसल दोनों के बीच कई मुद्धों पर अधिकारों को लेका टकराव होता रहा है और 24 माई को दिली हाई कोट ने दोनों पक्षों की दलीले सुनने के बाद फैसला सुरक्षत रख लिया था आमाधिपाथी के प्रवक्ता अशुतोष ने कहा है कि हाई कोट के इस फैसले का हम स्वागत करते हैं इसे हम सुप्रीम कोट में चुनाती देंगे गुजराथ सरकार को गुजराथ हाई कोट से बड़ा जटका लगा है पाटिदार अंदोलन के बाद आर्थिक अधार पर दिये गए आरक्षन को हाई कोट ने गैर समविधानिक करार दिया है राज्य में उच्छ जाती के लोगों के लिए गुजराथ सरकार के जरिये दिये गए पी आई एल को लेकर गुरुवार गुजराथ हाई कोट ने अपना एहम तैसला सुनाया कोट ने दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद आर्थिक अधार पर आरक्षन को असमविधानिक बताया है गौर तलब है कि आरक्षन की मांग को लेकर गुजरात में अंदोलन कर रहा पाटिदार समुदाय भी सामन्य वर्ग में आता है सरकार के इस फैसले से उनको भी आरक्षन का लाब मिलता राष्ट द्रो के आरोक में जेल काट चुके हर्दिक पतेल की अगुवाई में पाटिदार समुदाय ने आरक्षन की मांग को लेकर राज्य व्यापी अंदोलन छेड़ा था जो बाद में हिंसक हो गया एक दिवस्य सारक का ग्रिह मंत्री सम्मेलन का आगाज गुरुवार को पाकिस्तान के इसलामबाद में हुआ पाकिस्तान के व्रधान मंती नवाज शरीफ ने सम्मेलन क्या आगाज करते हुए कहा कि कई चुनौतियों के बावजूद सार्क ने दक्षिन एशिया में ज्यादा से ज्यादा शेत्री एकिकरन को बढ़ावा देने में सरहानिय योगदान दिया है नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान आतंगवाद और संगठित अपराधों को जड़ से खतम करने के लिए प्रतिवद है आतंगवाद सिर्फ पाकिस्तान की ही नहीं बलकि पूरी दुनिया की समस्या है हमें संगठित अपराद और आतंगवाद के खत्रे को रोकने के लिए एक जूट होकर चुनौती का सामना करना होगा पाकिस्तान के पीम नवाज शरीफ ने कहा कि उन्हें पाकिस्तान में ऑपरेशन जोबे अजब की बदौलत आतंगवाद के खिलाफ बड़ी कामियाबी हासिल हुई है दिली से अपने संसदिय शेत्र संगरूर आते हुए गुरुवार सुभा आमादी पार्टी के संसद भगवंत मान फेस्बुक पर अपनी कार में बैठे हुए वैसे ही लाइव हुए जैसे वो संसद के विवादत वीडियो में हुए थे मान ने तंज कसा कि वो ऐसा करके अपनी सुलक्षा से खिलवार कर रहे हैं इसके बाद मान ने अपने विरोधियों पर जम कर हमला बोला मान ने कहा कि इसके बावजूद मैंने बिना शर्त माफी मांग ली है लेकिन अब मुझे कह रहे हैं कि अपनी लिखित माफी में से प्रधान मंतरी और पठान कोट की बात हटा लू लेकिन वो मैं बिल्कुल नहीं हटाऊंगा चाहे वो मुझे पालियमेंट से ही क्यों ना निकाल दे उन्होंने आरोप लगाया कि मेरे बारे में गलत प्रचार किया जा रहा है मैं नशी का आदी हूँ देश में पहली बार इंकम टैक्स विभाग बड़े पेमाने पर टैक्स माफी देने पर विच्चार कर रहा है इसके पीछे सोच ये है कि इस से लंबित कानूनी मामले घटेंगे टैक्स वसूली का खर्च कम होगा और बड़े कर चोरों पर फोकस करने में मदद मिलेगी सरकार करीब 40 लाख लोगों पर 600 खड़ो रुपाई का बकाया इंकम टैक्स माफ करने पर विचार कर रही है इसका फायदा उन लोगों को मिलेगा जिन पर 5000 रुपाई से ज्यादा टैक्स बकाया नहीं हो तीन साल के भीतर ऐसे बकायदारों की संख्या 44 लाख तक पहुँच गई है सरकार 5000 रुपाई तक के रिफरंट के मामले निपठने में भी तेजी ला रही है इस अमन्द में इंकम टैक्स भाग ने एक सरकुलर भी चारी किया है आमनागरिकों सरकार के लिए भी फायदेमंद माने जाने वाला गुद्स एंड सर्विस स्टैक्स संशोधन बिल कल राज्यसभा में पास हो गया उपरी सदन में करीब 8 घंते की लंबी चर्चा के बाद देश्वाम बिल पर वोटिंग हुई संशोधन बिल के पक्ष में 203 वोट पड़े जबकि जैललिता की पार्टी ए आई ए डी एम के ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया बिल के पास होने के बाद प्रधान मंठी नरेंद्र मोधी ने ट्विट कर सभी दलो और उनके सदस्तेयों को धन्यवाद कहा वही विक्तमंत्री अरुन ज्येटली ने बिल के पास होने के बाद केक काट कर खुश्या मनाई इससे पहले उन्होंने ही संशोधित बिल को सदन के पतल पर रखा था उन्होंने ज्येस्टी को बीटे एक दशक का सबसे महतपूंड कर सुधार करार दिया ज्येटली ने बताया कि ज्येस्टी से भारत एक समान माकेट में बदल जाएगा उन्होंने कहा कि राजुसभा ने ज्येस्टी बिल को सिलेक्ट कमिटी में सौपा था ज्यादतर दलों में इस बिल को लेकर सहमती बन गई है केंज सरकार ने बहु प्रतिश्वित मोटर यान संशोधन विधैक 2016 को कल मंजूरी दे दी विधैक में यातायात नियमों के उनंगन पर भारी जुर्माना लगाने का प्रस्ताव है इन प्रस्तावों में शराब पीकर गाड़ी चलाने पर दस हजार रुपए तक का जुर्माना और हिट एंड रुन मामलों के लिए दो लाख रुपए का मुआवजा शामिल है सडक दुरगटना में मौत होने की स्थिती में दस लाख रुपए तक के मुआवजे का प्रावधान विधैक में किया गया है सडक परिवहन और राजमार्क मंतरी नितन गड़करी ने कहा कि सडकों को सुरक्षित बनाने और लाखों निर्दोश लोगों की जान बचाने के दिशा में ये एक एतिहासिक कदम है उन्होंने कहा कि विधैक के प्रावधान अठारा राजियों के परिवहन मंतरीयों की सिफारिशों पर अधारित है और इसमें निर्धारित गती से तेज रफ्तार में गाड़ी चलाने पर एक हजार से चार हजार रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है पहुंचे जहां सीएम ने अपना इस्तिफा दिया सोशल मीडिया के जरिये अपने इस्तिफ़े की पेशकश करने वाली आनंदी बेन पतेल का इस्तिफ़ा बीजेपी संसदिये बोट की बैठक में मन्जूर किया गया इसके बाद शाम पाच बजे आनंदी बेन गवर्नर को अपना इस्तिफा देने पहुंची हाला कि जब तक नए मुख्यमंत्री के नाम की घोशना नहीं होती है आनंदी बेन कारिवा हक मुख्यमंत्री के तौर पर बनी रहेगी आनंदी बेन ने इस्तिफ़े के बाद आज सुभा बीजेपी के राश्ट्री अध्यक्र अमिर्श्वा एम्दाबाद पहुँच गए है शाबीजेपी विधायक दल की मीटिंग में हिस्ता लेंगे बैठक में वी सतीश और दिनेश शर्मा समेथ बीजेपी के मुख्य मंत्री के संभवेत दाविदार भी मौजूद रहेंगे प्रवर्दन रिदेश्वाले ने पूर्व केंद्री मंत्री श्रंकर सिंग वगेला और अन्या के खिलाफ कतहित मनी लॉंटरिंग का मामला दर्ज किया है यह मामला मुंबाई में नाशनल टेक्स्टाइल कॉर्पोरेशन की एक प्रमुक जमीन की बिक्री से संबंदित है जिसे सरकारी खजानी को कतहित रूप से 709 कडो रुपाई का नुकसान हुआ CBI ने पिछले साल संग्यान लेते हुए अपराधिक रशाचार का मामला दायर किया था प्रवर्तन नितेशवाले ने अब मनी लॉंटरिंग रोधक कानून के प्रावधानों के तहत मामला दायर किया है अधिकारियों ने बताया कि एजंसे इस मामले में CBI और अन्य एजंसियों से जानकारी जुटाने के बाद जाच की है इसके अलावा उसने आरोपियों द्वारा जुटाए गई अपराध की कमाई की पहचान भी की है वगेला और अन्य लोग जिनका नाम FIR में है को जल्द पूछताज के लिए समन किया जाएगा कश्मीर घाटी में कलताजा जड़पों में कई सुरक्ष कर्मियों समेथ दरजनों लोग हायल हो गए इस बीच यहां एक अस्पताल के बाहर पैलिट गन से एक यूबक की मौत के बाद घाटी में जारी अश्वानती में मनने वालों की तादाद 51 पहुच गई अधिकारियों ने कानून विवस्ता बनाए रखने के लिए एतियाती उपायों के तहट घाटी के कई और इलाकों में कर्फ्यू लगा दिया लेकिन शेहर के छटा बल इलाके सहित कई जगाओं पर इन आदेशों का उलंगन हुआ छता बल का रहने वाला रियाज एहमद कल रात कत्य तोर पार सुरक्षा बलों दुबारा मारा गया था घाटी के कई हिस्तों से प्रदर्शन कारियों और सुरक्षा बलों के बीच जड़ब की खबरे आई हैं दक्षन कश्मीर के कुलगाम जुले में वैपक स्तर परहिंसा हुई जिसमें कई सुरक्षा कर्मियों समेच दर्जनों लोग घायल हुए अनादिकारिक रप्टों में घायलों की संख्या सतर बताई गई है दलितों पर हुए हमलों की घटनाओं से होने वाले नुकसान को भापते हुए RSS ने डामज कंट्रोल की कमान संभाल ली है गुजरात और उतरप्रदेश दोनों ही राजियों में अगले साल चनाव होने हैं और उना में दलितों की पिताई के मुद्दे पर बीजेपी बैक फुट पर है लिहाजा संग अब दलितों को लुभाने की योजना बनाने में जुट गया है इसकी शुरुवात RSS उना से ही कर रहा है जहां दलितों के लिए सामाजिक समरस्ता आयोजन किया जाएगा इस कारिक्रम के तहट संग के प्रचारक और स्वेंट सेवक दलितों के घार जाकर संग के एतिहास के जौनकारी देने के साथ ही दलितों को बताएंगे की संग अपनी स्थापना के समय से दलितों के साथ रहा है संकिस्वें सेवक रक्षा बंधन का कारिकरम दलित बहेनों के साथ मनाका समाजिक समरस्ता का संदेश देने की कोशिश करेंगे मायवती पर टिकटों में धांधली का आरोप लगाने के बाद बहुजन समाज पार्टी छोने वाले पूर बीएस पी नेता स्वामी प्रसाद मौरिया जल्द ही बीजेपी में शामिल हो सकते हैं सूतरों के मताविक मंगलवार को मौरिया और बीजेपी अध्याक्रामित शाह के बीच बैठक हुई इसके बाद से ही उनके बीजेपी में शामिल होने के कयास लगाय जा रहे हैं बताया जा रहा है कि स्वामी प्रसाद मौरिया आठ अगस्त को अधिकारिक रूप से बीजेपी के सदस्ता स्विकार कर सकते हैं पिछले दिनों मौरिया ने बीएस्पी की चीफ मायवती पर टिकटो में खरीद फ्रोक्त का आरोप लगाते हुए पार्टी छोड़ दी थी मौरे ने BSP सुप्रीम मायाबती पर संगीन आरूप लगाते हुए कहा था कि उन्होंने अंबेट करके सपनों को बेचा है पार्टी में दलेतों की कोई सूध नहीं ले रही राष्ट्य डोपिंग निरोधक एजंसी से कलीन च्विट मिलने के बाद नरसिंग यादव को कल युनाइटेट विश्व कुष्टी से भी रियो उलम्पिक में भाग लेने की इजाज़त मिल गई नादा ने सुमवार को नरसिंग को बेकसू ठहराया था वे यू डबलू डबलू के जवाब का इंतिजार कर रहा था क्योंकि भारतिय कुष्टी मासंग ने 74 किलो फ्रीस्टाइल वर्ग में उसके नाम पर पूर्ण विचार करने का आगर किया था भारतिय कुष्टी मासंग के अध्यक्ष ब्रिज भूशन शरन सिंग ने कहा नरसिंग को नाडा से क्लीन चुट मिलने के तुरंद बाद हमने विश्व इकाई को पत्र लिखकर उसके नाम पर पूर्ण विचार करने के लिए कहा मुझे आज ये एलान करते हुए खुशी हो रही है कि उनाइटेड विश्व कुष्टी का जवाब आ गया है जुसने नरसिंग को रियो उनम्पिक में खेलने की अनुमती दे दी है खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश और दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रही है मेट्रो टीवी के साथ नमस्कार